मैं विश्वजीत सिंह, आप देख रहे हैं the Nub be ready to learn. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश UP के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। यूपी, अगर आप यूपी की बात करो तो भारत के राजनीतिक, सांस्कृतिक और धार्मिक महत्व का बहुत बड़ा रोल प्ले करता है भारत के अंदर में। ये राजनीतिक तौर पे भी बहुत महत्वपूर्ण है, धार्मिक तौर पे भी और सांस्कृतिक तौर पे भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम यूपी की स्टार्ट करते हैं वीडियो, गठन यूपी का अगर बात करते हैं गठन की, तो 24 जनवरी 1950 को इसका गठन हुआ था। इसकी राजधानी लखनऊ है। इसका क्षेत्रफल दो लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ नब्बे किलोमीटर स्क्वायर है। इसकी जनसंख्या दो सौ चार पॉइंट दो मिलियन है। अगर हम उत्तर प्रदेश सरकार की बात करें तो राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भाजपा से, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा भाजपा के हैं। उत्तर प्रदेश में दो मुख्यमंत्री हैं, केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा। मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी, पुलिस महानिदेशक ओम प्रकाश सिंह उत्तर प्रदेश में हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश के इतिहास के बारे में बात करो तो आर्य मूल के लोगों ने अपनी सभ्यता की नींव इसी क्षेत्र में रखी थी। वे जब यहाँ निवास कर रहे थे तो उन्हीं दिनों महाभारत, रामायण, पुराण जैसे कई महाकाव्य लिखे गए। अगर उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोगों की बात करो तो उत्तर प्रदेश में बहुसंख्यक समाज हिंदू धर्म को मानने वाला है, मतलब ज़्यादातर लोग हिंदू धर्म को मानते हैं, परंतु अल्पसंख्यकों में सबसे ज़्यादा प्रतिशत इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों का है। हालांकि राज्य में सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई अच्छी संख्या में मौजूद हैं। कह, कहा जाए फ्रेंड्स तो एक लाइन में कहा जाए तो उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोग हैं जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्मों के लोग रहते हैं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह मछली और तीर कमान है। आप साइड में एक चित्र भी देख रहे होंगे जिसके अंदर में उत्तर प्रदेश सरकार लिखा हुआ है। यही जो चित्र है उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह है। उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह या सरकारी मोहर प्रारूप में एक वृत्त में ऊपर तीर धनुष, मतलब वृत्त के अंदर में ऊपर में तीर धनुष, बीच में बहती गंगा यमुना नदियां और नीचे दाएं बाएं दो मछलियां हैं। इसे 1938 ईसा में स्वीकृत किया गया था। मतलब एक वृत्त है जिसके अंदर में ऊपर में उत्तर प्रदेश सरकार लिखा हुआ है, उसके अंदर में एक तीर कमान, तीर धनुष, तीर कमान हैगा और उस तीर कमान से सटे हुए नीचे में दो नदियों का सिंबल है, जो दो नदियां बहती हुई दिखाई गई हैं, जो गंगा यमुना के संगम को दर्शाती हैं, जो यूपी में होता है, गंगा यमुना नदी का संगम होता है, ठीक है। और उसी संगम के बीच में दो मछलियों को दर्शाया गया है दाएं बाएं, जो यूपी सरकार का पूरा और सरकारी मोहर या राजकीय चिन्ह के तौर पे बनता है। यही राजकीय चिन्ह यूपी सरकार का हैगा, उत्तर प्रदेश सरकार का है। अगर आप स्टेट एनिमल राज्य पशु के बारे में बात करो उत्तर प्रदेश का, तो बारहसिंगा राज्य पशु के तौर पे माना जाता है उत्तर प्रदेश का। अगर स्टेट बर्ड राज्य पक्षी की बात करो तो सारस उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है। अगर आप राज्य पशु की बात, पुष्प की बात करो, फ्लावर की बात करो तो प्लासा, प्लास, टाक, टेसू जो फ्लावर हैं वो राज्य पुष्प के तौर पे उत्तर प्रदेश के माने जाते हैं। इन फूलों को फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट भी कहा जाता है।
अगर राज्य वृक्ष मतलब स्टेट ट्री की बात करो तो यहाँ का अशोक का जो पेड़ होते हैं, अशोक के ट्री होते हैं, वो उत्तर प्रदेश के राज्य वृक्ष हैं, ये राज्य पेड़ हैं। अगर उत्तर प्रदेश में जो प्रमुख राजनीतिक पार्टियां हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जिनका सिंबल हाथ है, ठीक है, आपको यहाँ पे चित्र भी दिख रहे होंगे साथ में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी कमल का निशान, बहुजन समाज पार्टी हाथी का निशान, बहुजन समाज समाजवादी पार्टी सॉरी समाजवादी पार्टी साइकिल का निशान, राष्ट्रीय लोकदल हैंडपंप का निशान। तो ये जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं या क्षेत्रीय दल हैं, इसमें कुछ राष्ट्रीय स्तर की पार्टी हैं जो कांग्रेस पार्टी हो गई, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी हो गई, तो ये कुछ राष्ट्रीय स्तर की पार्टी हैं, कुछ क्षेत्रीय स्तर की पार्टी हैं जो ये उत्तर प्रदेश में सक्रिय हैं और सक्रिय राजनीतिक करती हैं और अभी भी मौजूद हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश में के उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख उद्योग हैं जो वहाँ के लोगों को, लोकल लोगों को रोज़गार उत्पन्न पैदा कर रही हैं और हमारे देश की जीडीपी में बहुत बड़ा योगदान निभा रही है, तो जो प्रमुख उद्योग हैं वो कौन-कौन से हैं हम उसके बारे में बात करें तो रासायनिक उद्योग, एल्युमिनियम उद्योग, कांच उद्योग, कागज उद्योग, चमड़ा उद्योग, दिया सिलाई उद्योग, ऊनी वस्त्र उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, सीमेंट उद्योग, खाद्य तेल उद्योग, साबुन उद्योग और शराब उद्योग प्रमुख रूप से कार्य करते हैं। ये सभी उद्योग मिलकर उत्तर प्रदेश सरकार के लिए और हमारे भारत सरकार के जीडीपी में बहुत बड़ा योगदान देते हैं, विकास के लिए बहुत बड़ा कार्य करते हैं और लोगों को रोजगार प्रदान करते हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश में बोली जाने वाली भाषाओं के बारे में बात करें तो हिंदी, उर्दू, अवधी, ब्रज, भोजपुरी, बुंदेलखंडी और इंग्लिश प्रमुख भाषाएं हैं। उत्तर प्रदेश की जो आधिकारिक भाषा है वो हिंदी और इंग्लिश को मानी जाती है। अगर आप उत्तर प्रदेश में मनाए जाने वाले त्योहारों की बात करो, प्रमुख त्यौहार जो हैं वो दीपावली, दशहरा, नवरात्रि, ईद, शरद पूर्णिमा, ईद उल जुहा, तीज, लोहड़ी, जन्म जन्माष्टमी, राखी, बैसाखी, कुंभ मेला और होली, ये प्रमुख त्यौहार हैं। जिसमें से कुंभ मेला, जो कुंभ मेला, दीपावली, होली, ईद उल जुहा, ईद प्रमुख रूप से सक्रिय हैं और सभी घरों में सभी लोग जानते हैं और सभी लोग मनाते हैं। अगर आप यूपी के पर्यटन स्थल की बात करो तो प्रयागराज, प्रयाग कुंभ जो कुंभ के लिए फेमस है, कुंभ मेले के लिए फेमस है, माघ मेले के लिए फेमस है, प्रयाग के लिए फेमस है, तो ये यूपी का प्रमुख पर्यटन स्थल है। वाराणसी जो गंगा काशी विश्वनाथ मंदिर के लिए प्रसिद्ध है, विंध्याचल जो विंध्यवासिनी देवी मंदिर के लिए प्रसिद्ध है, अयोध्या जो रामकोट हनुमानगढ़ी सरयू तट के लिए प्रसिद्ध है, मथुरा वृंदावन कृष्ण मंदिर के लिए प्रसिद्ध है, बुद्ध सर्किट जो कपिल वस्तु कौशाम्बी कुशीनगर की चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है, जो बौद्ध स्थलों के काफ़ी चीज़ों को दर्शाता है, जोड़ता है, बौद्ध के जो बौद्ध थे, गौतम बुद्ध थे, उनकी स्मृति को याद करवाता है, तो बौद्ध सर्किट उनके लिए प्रसिद्ध है। सूफी, सूफी स्थल देवा शरीफ करके हैगा, वो उनके लिए प्रसिद्ध है। और जैन तीर्थ करके कई सारे जो जगह हैं यूपी में पर्यटन के स्थल माने जाते हैं। Then Jain तीर्थ हो गया, सूफी स्थल हो गया, बौद्ध सर्किट हो गया, मथुरा वृंदावन हो गया, अयोध्या हो गया, विंध्याचल हो गया, वाराणसी हो गया, प्रयागराज हो गया, सारी जगह जो यूपी के प्रमुख पर्यटन स्थल के तौर पे मान्यता प्राप्त है। अगर आप घूमने फिरने के शौकीन हो तो इन सभी जगहों पे विजिट करें, बहुत अच्छी जगह है और ये बहुत ज़्यादा प्रमुख है यूपी के अंदर में भी इस समय। अगर यूपी में बहने वाली प्रमुख नदियों के बारे में बात करें तो गंगा, गोमती, ब्राह्मणी, मंदाकिनी नदी, चित्रकूट जिसे कहा जाता है, यमुना नदी, रोहिणी नदी, सरयू नदी, ये जो प्रमुख नदियां हैं जो उत्तर प्रदेश में बहती हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश की प्रमुख नृत्यों के बारे में बात करो, कौन कौन सा डांस, कौन कौन सा नृत्य उत्तर प्रदेश में प्रमुख है, तो रास नृत्य, झूला नृत्य, मयूर नृत्य, सोरा नृत्य, कर्मा नृत्य, नटवरी नृत्य, देवी नृत्य, दीप नृत्य, कार्तिक नृत्य, मोरपंख एवं दीवारी नृत्य प्रमुख रूप से यूपी में करी जाती हैं, जो प्रमुख नृत्य के तौर पे मान्यता प्राप्त है। अगर आप उत्तर प्रदेश की प्रमुख भोजन के बारे में बात करो तो मेरठ की घेवर, मक्खन मलाई, आगरा के पेड़ा, वाराणसी की लस्सी, उरई के गुलाब जामुन, बनारसी पान, मथुरा के पेड़े, ये प्रमुख है। दोस्तों मुझे पता होगा कि आपको ये भोजन, प्रमुख भोजन, मुख्य भोजन का बारे में पढ़कर आपके मुंह में पानी आ गया होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक थी। द मैं विश्वजीत सिंह आपके हिस्ट्री और पॉलिटिकल की अलग अलग तरह के टॉपिक्स लेकर आता हूं और आपको पढ़ाता हूं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी कोई टॉपिक है जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और दोस्तों मैं आपसे हर बार रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारी वीडियो देखें, जब भी देखें तो प्लीज़ हमें ये बताएं कि हमें कहाँ पर ज़रूरत है इम्प्रूव करने की, हम क्या चीज़ नया कर सकते हैं और क्या आपके हिसाब से हमें चेंज करना चाहिए। ठीक है, तो आप हमें बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, अच्छे बुरे आपके होते हैं बट आप कर सकते हैं, हमें सजेस्ट कर सकते हैं, हम उसको फॉलो करने की कोशिश करेंगे। अगर आपके पास भी कोई टॉपिक है जो आपको नहीं पता, उसके बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों for thank you for watching me, thank you for listening me friends. I am Vishwajit Singh, thank you so much friends, thank you so much.